दोस्तों नमस्कार, हाजिर हैं एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों के साथ। बस आपसे निवेदन है, कृपया वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। ये पहली बड़ी खबर है, Congress अध्यक्ष चुनाव के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर ने दाखिल किया नामांकन। ये आपको बता दें कि Congress के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर ने पार्टी अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल कर दिया है। दोनों नेताओं ने Congress मुख्यालय पहुंचकर नामांकन दाखिल किया। राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष खड़गे के नामांकन के मौके पर राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, Congress के वरिष्ठ नेता अंबिका सोनी, पवन बंसल, आनंद शर्मा, भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत अन्य वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। खड़गे की तरफ से पर्चा दाखिल किए जाने के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि मेरा मानना है कि शशि थरूर अपना नामांकन वापस ले सकते हैं। आपको बता दें कि फिलहाल Congress के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर ने पार्टी अध्यक्ष पद के लिए अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। अगली बड़ी खबर, शशि थरूर ने गांधी परिवार पर बोला जबरदस्त हमला, बोले आला कमान कल्चर की आ गई एक्सपायरी डेट, 2024 के चेहरे और गांधी परिवार पर रख दी अपनी बेबाक राय। ये आपको बता दें कि Congress अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल कर चुके वरिष्ठ नेता शशि थरूर ने अपने इरादे साफ करते हुए कहा कि अब आला कमान की एक्सपायरी डेट आ चुकी है। गांधी परिवार के भविष्य और 2024 के चेहरे समेत तमाम मुद्दों पर शशि थरूर ने अपने ही अंदाज में बेबाकी से जवाब दिए। शशि थरूर ने पार्टी आला कमान पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि अब वक्त आ गया है कि पार्टी के फैसले ऊपर से नहीं बल्कि नीचे से लिए जाएं। पहले हर फैसला ऊपर से होता था जो सही नहीं था। शशि थरूर से जब पूछा गया कि आखिर वो अध्यक्ष का चुनाव लड़ क्यों रहे हैं, इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि हमारी पार्टी में चुनाव होना भारत के लोकतंत्र के लिए काफी अच्छा है। ये कोई दुश्मनों की लड़ाई नहीं है। हमने साथ में काम किया है, अच्छे माहौल में सब मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। भारत में मजबूत विपक्ष की जरूरत है। हमारा उद्देश्य चुनाव जीतने का है। जब सरकार जिस तरीके की बुलडोजर राजनीति कर रही है तो लोकतंत्र के लिए मजबूत विपक्ष का होना बेहद जरूरी है। शशि थरूर ने कहा कि हमें अपने वोटर्स को वापस लेना है। ऐसा नहीं है कि सभी कट्टर हिंदूवादी बन गए हैं और bjp को ही वोट देंगे। कई लोग bjp से असंतुष्ट हैं, वो देखना चाहते हैं कि Congress कामयाब है या नहीं। मैं दिखाना चाहता हूं कि Congress में बदलाव आए। शशि थरूर ने कहा कि जब इतने लोग पार्टी छोड़कर जा चुके हैं तो नए मॉडल को लागू करने का वक्त आ गया है। इसमें ग्राउंड पर लोगों को ताकत देनी होगी, उन्हें तय करने दीजिए कि उनका भविष्य क्या होगा। मेलजोल बढ़ना चाहिए और कार्यकर्ताओं की शिकायतों को सुनना चाहिए। जब भी ऊपर से कोई बड़ा फैसला लिया जाए उस पर पहले विचार होना चाहिए। आपको बता दें कि उन्होंने अपने इरादे साफ करते हुए कहा कि अब आलाकमान की एक्सपायरी डेट आ चुकी है। शशि थरूर ने पार्टी आलाकमान पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि अब वक्त आ गया है कि पार्टी के फैसले ऊपर से नहीं बल्कि नीचे से लिए जाएं।
अगली बड़ी खबर, Congress अध्यक्ष की रेस से हटे दिग्विजय सिंह, मल्लिकार्जुन खड़गे के बनेंगे प्रस्तावक, बोले मैं गांधी परिवार का वफादार। ये आपको बता दें कि Congress अध्यक्ष चुनाव को लेकर बना सस्पेंस नामांकन के आखिरी दिन अब खत्म होता दिख रहा है। 2 दिनों से अध्यक्ष पद की रेस में दिख रहे दिग्विजय सिंह अब इससे हट गए हैं। शुक्रवार को नामांकन के आखिरी दिन उन्होंने इसका ऐलान कर दिया। दिग्विजय सिंह ने गांधी परिवार से वफादारी का नाम लेते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे के समर्थन में बैठने की बात कही। उन्होंने कहा कि मैंने मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की और कहा कि यदि आप फॉर्म भर रहे हैं तो मैं आपके साथ हूं। मैंने साफ कहा कि आपके खिलाफ लड़ने की मैं सोच भी नहीं सकता, इसलिए मैंने अब तय किया है कि मैं उनका प्रस्तावक बनूंगा। मीडिया से बात करते हुए दिग्विजय सिंह ने कहा कि मैं गांधी और नेहरू परिवार के प्रति वफादार हूं। दिग्विजय सिंह के समर्थन के बाद अब अध्यक्ष पद की रेस में मल्लिकार्जुन खड़गे और G23 के नेता शशि थरूर ही बचे हैं। माना जा रहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे को गांधी परिवार का आशीर्वाद प्राप्त है। ऐसे में ज्यादातर नेता उनके नाम पर ही वोट कर सकते हैं और ये तय माना जा रहा है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ही Congress अध्यक्ष बनेंगे। और बड़ी खबर, अब मल्लिकार्जुन खड़गे के समर्थन में कूद पड़े अशोक गहलोत, बोले मेरा बस चले तो मैं कोई पद ना लूं। ये आपको बता दें कि Congress अध्यक्ष की रेस में आए मल्लिकार्जुन खड़गे को सीनियर नेताओं का लगातार समर्थन मिल रहा है। उनके सपोर्ट में दिग्विजय सिंह के नामांकन दाखिल न करने के बाद अब अशोक गहलोत भी उनके साथ आ गए हैं। उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की और उसके बाद कहा कि उनका चुनाव में उतरना सही फैसला है। अशोक गहलोत ने इस दौरान खुद के अध्यक्ष की रेस से बाहर होने और मुख्यमंत्री को लेकर संशय पर कहा कि मेरा बस चले तो मैं कोई पद ना लूं, कभी Rahul Gandhi के साथ यात्रा में जाऊं और कभी सड़कों पर उतरूं। आज हालात बेहद खराब हैं, लेकिन अब भी मैं कोई पद छोड़कर जाऊंगा तो लोग कहेंगे कि तकलीफ में Congress को छोड़कर अशोक गहलोत भाग रहा है। अशोक गहलोत ने कहा कि हाईकमान से मुझे जो जिम्मेदारी मिलेगी उसे मैं निभाऊंगा। मेरे लिए अहम यह है कि देश में एकजुट विपक्ष जरूरी है। देशवासी कहते हैं कि Congress मजबूत होना जरूरी है और उसके लिए Rahul Gandhi निकल चुके हैं, मैं उनके साथ हूं। मुख्यमंत्री पद से इस्तीफे की पेशकश पर अशोक गहलोत ने कहा कि ये सब मीडिया वालों की देन है। मैं तो 10 दिनों से लगातार कह रहा हूं कि इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी और राजीव गांधी के दौर से ही मैं पदों पर रहा हूं, इसलिए मेरे लिए अब कोई पद अहम नहीं है। राजस्थान के मुख्यमंत्री ने एक बार फिर कहा कि विधायक दल की मीटिंग में हम एक लाइन का प्रस्ताव पारित नहीं करा पाए तो ये बेहद दुखद था। मैं इसके लिए बहुत दुखी हूं और जिन मित्रों ने विधायक दल की मीटिंग का बायकॉट किया है वे जानते हैं कि मेरी भावनाएं क्या हैं। यदि मेरे रहते राजस्थान में इस तरीके की घटना हो गई तो फिर मैं पूरे देश में क्या जवाब दूंगा। इसीलिए मैंने ये फैसला लिया कि अब अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं लड़ूंगा। और बड़ी खबर, अन्ना हजारे ने अरविंद केजरीवाल को दे डाली कड़ी चेतावनी, चिट्ठी लिखकर बोले बंद करो शराब की दुकानें। ये आपको बता दें कि अरविंद केजरीवाल के सियासी गुरु कहे जाने वाले अन्ना हजारे ने उन्हें पत्र लिखा है। इस पत्र में अन्ना हजारे ने अरविंद केजरीवाल से कहा कि वो दिल्ली में शराब की दुकानों को तुरंत बंद कर दें। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल ने स्वराज पुस्तक में बड़ी बड़ी बातें की थी, लेकिन उनके आचरण पर उसका असर नहीं दिख रहा। आपको बता दें कि अरविंद केजरीवाल के सियासी गुरु कहे जाने वाले अन्ना हजारे ने उन्हें पत्र लिखकर कड़ी चेतावनी दे दी है। इस पत्र में अन्ना हजारे ने अरविंद केजरीवाल से साफ कह दिया है कि वो दिल्ली में शराब की दुकानों को तुरंत बंद कर दें। और बड़ी खबर, अब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सताने लगा राघव चड्ढा की गिरफ्तारी का डर। यह आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आशंका जताई है कि Aam aadmi party के नेता और राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा को गिरफ्तार किया जा सकता है। Aam aadmi party संयोजक ने गुजरात चुनाव से इसे जोड़ते हुए कहा कि किस केस में और किस आरोप में गिरफ्तार किया जाएगा अभी ये पता नहीं है, लेकिन इसकी तैयारी की जा रही है। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि जब से राघव चड्ढा को गुजरात का सह प्रभारी नियुक्त किया है और उन्होंने गुजरात में चुनाव प्रचार के लिए जाना चालू किया है। अब सुन रहे हैं कि राघव चड्ढा को भी ये लोग गिरफ्तार करेंगे, किस केस में करेंगे और क्या आरोप होंगे ये अभी पता नहीं चला है। अरविंद केजरीवाल के ट्वीट को Aam aadmi party के प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज ने रीट्वीट करते हुए कहा कि ये तो बहुत घटिया राजनीति है, हम राघव चड्ढा के साथ हैं, पूरा देश इनके कारनामे देख रहा है, जनता सब देख रही है। आपको बता दें कि अरविंद केजरीवाल ने आशंका जताई है कि Aam aadmi party के नेता और राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा को गिरफ्तार किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर, दिल्ली में हलचल के बीच भारत जोड़ो यात्रा की कर्नाटक में हुई एंट्री, bjp के गढ़ में 500 किलोमीटर पदयात्रा करेंगे राहुल गांधी। आपको बता दें कि एक तरफ Congress में सियासत अपने चरम पर है तो दूसरी तरफ भारत जोड़ो यात्रा का अगला पड़ाव शुक्रवार को कर्नाटक में दाखिल हो गया है। Congress नेता राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के 21वें दिन कर्नाटक में एंट्री कर ली है। कर्नाटक में Congress की यात्रा को 21 दिन में लगभग 511 किलोमीटर का सफर तय करना है। Congress नेताओं को उम्मीद है कि कर्नाटक में इस यात्रा से पार्टी कार्यकर्ताओं को नई ऊर्जा मिलेगी। जहां अगले साल विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी राज्य में अलग अलग मौकों पर यात्रा में शामिल होंगी। हालांकि अभी तक उनके शामिल होने की तारीख की घोषणा नहीं की गई है। Congress की भारत जोड़ो यात्रा अब तक 532 किलोमीटर की दूरी तय कर चुकी है। आपको बता दें कि फिलहाल भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से हुई थी। शुक्रवार को यात्रा का केरल में आखिरी दिन था। इस यात्रा में अभी Congress को 3038 किलोमीटर की दूरी और तय करनी है। अगली बड़ी खबर, शशि थरूर ने मल्लिकार्जुन खड़गे को बताया भीष्म पितामह, नामांकन वापसी पर किया बड़ा ऐलान। आपको बता दें कि Congress अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए अब स्थिति लगभग साफ हो चुकी है। अभी तक वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, शशि थरूर और केएन त्रिपाठी चुनावी मैदान में हैं। भले ही ये चुनाव त्रिकोणीय हो, लेकिन सीधे सीधे मुकाबला खड़गे और शशि थरूर के बीच माना जा रहा है। तीनों नेताओं ने अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल कर दिया है। इसके बाद शशि थरूर ने एक साक्षात्कार में मल्लिकार्जुन खड़गे को पार्टी का भीष्म पितामह बताया है। शशि थरूर ने खड़गे की उम्मीदवारी पर कहा कि हम दुश्मन या प्रतिद्वंदी नहीं हैं, हम सहयोगी हैं और हम पार्टी को आगे बढ़ने में रुचि रखते हैं। उन्होंने कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे हमारी पार्टी के भीष्म पितामह हैं, उनका अनादर नहीं कर सकता। शशि थरूर ने कहा कि चुनाव प्रक्रिया के बारे में सब कुछ आदर्श नहीं होता है। खड़गे के चुनावी मैदान में उतरने के बाद नामांकन वापसी के सवाल पर शशि थरूर ने कहा कि यदि मुझे बाद में नामांकन वापस लेना होता तो मैं नामांकन ही क्यों करता। उन्होंने कहा कि Congress को बदलाव की पार्टी बननी चाहिए, हमें पार्टी को मजबूत करने तथा देश को आगे ले जाने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि ये चुनाव भारत के युवाओं और देश के भविष्य के लिए हो रहा है। अगली बड़ी खबर, मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने राहुल गांधी पर बोला जोरदार हमला, बोले राहुल गांधी राजनीति के लायक नहीं। ये आपको बता दें कि असम के मुख्यमंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता हिमंत बिस्व शर्मा ने एक बार फिर Congress सांसद राहुल गांधी पर हमला बोला। ANI से चर्चा में उन्होंने दावा किया है कि राहुल गांधी राजनीति के लायक नहीं है और बिल्कुल भी गंभीर नहीं है। उनके सारे काम गैर गंभीर और घमंड से भरे होते हैं। हिमंत बिस्व शर्मा ने इसके साथ ही भाजपा की खूबियां बताई। शर्मा वर्षों तक Congress में रहे हैं, इसके बाद वे भाजपा में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि जब आप राहुल गांधी से मुलाकात करने जाएंगे तो वो एक पल तो आपसे बात करेंगे, लेकिन अगले ही पल वहां से उठकर बाहर चहलकदमी करने लग जाएंगे या फिर दूसरे कक्ष में जाकर बैठ जाएंगे। आप इंतजार करते रहेंगे और वे आधे घंटे के बाद आएंगे। उनके किसी भी काम में गंभीरता नजर नहीं आएगी और अहंकार साफ दिखेगा। Congress में राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए हिमंत बिस्व शर्मा ने कहा कि सबसे बड़ी व अहम बात यह है कि गांधी परिवार एक सामंती परिवार की तरह है। आज भी वे Congress अध्यक्ष नहीं हैं, लेकिन सभी निर्णय वे ही लेते हैं। शर्मा ने सवाल किया कि यदि गांधी परिवार ने और राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव में हार की जिम्मेदारी ली है तो फिर पार्टी उनके पीछे क्यों खड़ी है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि Congress का कोई मजबूत उम्मीदवार अध्यक्ष बने तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।